गुड मॉनिंग बच्चो आज हम पढ़ेंगे पाट चार संधी इसमें स्वर संधी के विश्में पढ़ेंगे स्वर संधी क्या है दो स्वर वर्णों के मेल से जो संधी होती है उसे स्वर संधी कहते हैं स्वर संधी के पाँच भेद है उन पाँच भेदों में पहला है दीर्ग संधी दीर्ग संधी क्या है आईउ हस अच्वा दीर्ग के बाद यदि हस आईउ या दीर्ग आईउ हों तो दोनों के स्थान पर एक दीर्ग स्वर हो जाता है जैसे अ प्लस आ यहां दोनों आ है ना यह दोनों हर्स स्वर है इनकी जड़े पर दीर्ग स्वर बन जाता है जैसे देखिए सूर्य इसमें यह लास में आ आ रहा है इसके शुरुआत में आ रहा है तो यहाँ पर बड़ा बन गया, दीर्ग बन गया, सूर्यास्त, इसी तरह अगर शुरू में और फिर बाद में बड़ा आया है, मतलब शुरू में हस और बाद में दीर्ग स्वर आया है, देखें इसके अंत में हस स्वर लगा है, इसके प्रतम जो है इसका वो दीर्ग स्वर ह तब भी आपका बड़ा E बन जाएगा, दीर्ग ही बन जाएगा, ठीक है? मतलब जिसमें अन्तता अगर हम संदी करेंगे और दीर्ग स्वर बन के आए, वहाँ पर दीर्ग संदी होगी, ठीक है? इसी तरह से छोटी E, छोटी E, दोनों मिली हैं, तो बड़ी E ही बनेगा, यहा बड़ी E, छोटी E मिलेगी, तब भी बड़ी E, मतलब हस्वर और दीर्ग स्वर, कोई भी स्वर मिलेंगे, बनेगा वो दीर्ग स्वर ही, ठीक है? इसके उधार भी देखी, कभी E, छोटी E की मातला लगी है, यहाँ E, इंद्र, छोटी E, दोनों छोटी E हैं, बाद में जो इसमें दीर्ग बन गया, कभी E, बड़ी E बन गई, इसी तरह से इसमें भी देखी, गरीश, शचींद्र, महीश, इधर आपकी छोटी E हो, बड़ी E हो, कोई भी E हो, ठीक है? बस समान होना चाहिए, तो वो स्वरो जो है, यहाँ पर दीर्ग में बन जाएगे, इसी तरह द स्वर है, बाद में हमारे दीर्ग ही बनेंगे, जब परिणाम दीर्ग में आएगा, तब हमारा दीर्ग संधी होगी, समझने आया आपको, धन्यवाद